कुछ बड़ी बातें निकल के आ रही हैं उस मीटिंग के अंदर। उस मीटिंग में आ, इंडिया अलायंस की मीटिंग के अंदर से जो निकल के आ रहा है, इंडिया गठबंधन के सभी साथियों का स्वागत मैं करता हूं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने बोला, उसके बाद संविधान को बचाने के लिए ये देश एक साथ आया है और राजनीतिक राजनीतिक दल भी एक साथ आए हैं, इसको और बढ़ाने की जरूरत है। और ये mandate is decisively against Narendra Modi और उनके स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स के अंदर। It's a huge political loss for him personally, apart from being a clear moral defeat as well. ये मॉरल डिफीट की बात बात बार बार हो रही है। मैं जानना चाहता हूं, और ये सवाल बहुत बड़ा है, मैं जानना चाहता हूं कंचना यादव, क्योंकि आप इतिहास की छात्र हैं, आरजेडी की नेत्री भी हैं, 240 सीटें कांग्रेस की लास्ट टाइम किस सन में आई थी, किस साल में आई थी 240 सीट्स?
देखिए अमीश जी, जो आपका क्वेश्चन है इसका एक ही जवाब है, देश को मजबूर सरकार चाहिए। 240 हो, 280 हो, 2 हो, 400 हो, इससे मतलब नहीं होता है। देश को वो सरकार चाहिए जो एकदम भरसक ईडी सीबीआई का दुरुपयोग हर जगह नहीं कर रही हो। अगर कोई आंदोलन कर रहा हो तो उसको कुचलने की इतनी ज्यादा क्षमता नहीं रखती हो कि रास्ते में कीले भी ठुकवा दे और कोई बोलने का साहस नहीं करे। इसलिए हम कहते हैं न, दो सौ बहत्तर लाइन है वो मैटर करता है, वही जो जिसके पास होगा वो सरकार बनाएगी। लेकिन यह भी समझ लीजिए कि इस बार जो भी विपक्ष में बैठेगा वो मजबूत होगा, वह यह तो नहीं करने देगा, वह यह तो नहीं करने देगा कि मणिपुर जल रहा हो और देश के डेढ़ सौ
जी नहीं नहीं, मैं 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 सवाल मैं सवाल ये इसलिए देखिए कंचना यादव, विद ऑल विद ऑल नहीं नहीं with with all due respect Kanchana Yadav, मेरा सवाल प्रश्न बहुत सिंपल है और मैं मैं बार बार बीच में नहीं बोलता, मेरा प्रश्न बहुत डायरेक्ट है। बार बार कह रहे हैं कह रहे हैं इंडिया अलायंस की अभी मीटिंग हुई, उसमें एक ज्ञापन निकल के आया, ये मॉरल डिफीट है नरेंद्र मोदी के लिए। मुझे बताइए कि तीसरी टर्म पंडित नेहरू के बाद नरेंद्र मोदी को मिल रही है, पॉइंट नंबर वन। और कांग्रेस का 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 240 का नंबर कब आया था लास्ट टाइम? मैंने तो बड़ा आसान सवाल आपसे पूछा, आप इतिहास की छात्र हैं इसलिए आप जानती होंगी इस बात।
नहीं, आपको नहीं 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 मैं मैं आपको आसान सा जवाब भी दे रही हूँ कि पंडित नेहरू जी ने ये नहीं कहा था 400 पार, इंदिरा गांधी जी ने ये नहीं कहा था 400 पार, यहाँ पर मनमोहन सिंह जी ने ये नहीं कहा था 400 पार, किसी ने नहीं कहा था।
जी मैडम,
ये वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो चुनाव, सुनिए, वो कहा था, यहाँ पर लोग भी करें, सुनिए आप सुन लीजिए, उनको देश ने डिफीट भी किया था, आप भी जानते हो इतिहास इतना, मैं भी इतना इतिहास जानती हूँ।
इंदिरा जी ने कहा था इंडिया is Indira और इंदिरा is India, ये कहा था।
उनको देश ने हटाया भी था और उनके कुछ रवैये के कारण जो लोग कहते थे कि थोड़ा सा वो डिक्टेटरशिप की एक सिंगल जो कंट्रोल करना चाह रही थी, उसकी वजह से देश ने उनको डिफीट किया था और देश ने मोरली मोदी जी को भी डिफीट किया इशू पर कि कोई ऐसे नहीं करा था।
मैं आपसे व्यूअर्स मेरे जानना चाह रहे हैं कि देखिए, आपसे मैंने दो बार पूछा, आपने नहीं बताया, मैं आपको बताता हूं। 240 सीटें कांग्रेस की 1991 में आई थी, राजीव गांधी के असैसिनेशन के बाद एक सिंपैथी वेव के अंदर वो सीटें आई थी, और नरेंद्र मोदी की 240 सीटें अपने बूते पर है बीजेपी की,
तो आपके लिए एक सेकेंड अमीर जी, आपको आपको समाजवादी पार्टी की सीटें मैटर नहीं करती, आपको आरजेडी की सीटें मैटर नहीं करती, आपको टीएमसी की सीटें मैटर नहीं करती, आपको सिंगल पार्टी की सीटें मैटर करती हैं, वो चाहे जितनी आए। आपको क्या टीएमसी की सीटें मैटर नहीं करती हैं, समाजवादी पार्टी की सीटें मैटर नहीं करती?
मैटर करती हैं।
एक एक सांसद, हमारा सवाल यही है कि एक एक।
ओके गौरव भाटिया,
एक सांसद जो है वो उसका एक अपना वैल्यू होता है, स्थान होता है। आप उसको एक सिंगल व्यक्ति पे इस देश के लोकतंत्र को केंद्रित नहीं कर सकते और यही 2024 की पूरी लड़ाई थी साफ साफ।
जी गौरव गौरव भाटिया तीस सेकंड तीस सेकंड गौरव भाटिया।
चलिए अमीर जी अब उत्तर देते। हाँ देखिए, सबसे पहले तो सपा के प्रवक्ता की बात का उत्तर दे दूं। वो कह रहे हैं कि साथियों की पीठ पे छुरा भोंका। अरे तो ये तो साथी बताएंगे ना, साथियों का सम्मान हम करते हैं तभी तो हमारे साथ हैं। आप तो अपने परिवार के सदस्यों का भी सम्मान नहीं कर पाए हैं। और मैं आपको बताऊं इनकी हालत क्या है। इनकी हालत ये है, ये कहते हैं कि हमें करंट लगा, करंट लगा। अरे आपका ट्रांसफार्मर फूक गया। बिहार की बात करते हैं अमीर जी, बिहार में भारतीय जनता पार्टी की 12 सीटें आई, हमारे घटक दल जो हैं उनकी 18 सीटें और हैं, कुल मिला के 30 सीटें। आरजेडी की सीटें कितनी हैं? 4। अब आप बताइए, हमारी एक तिहाई है, घटक दल की तो छोड़ दीजिए, उसके बाद भी इस तरह की बात करते हैं। तीसरी बात, इन्होंने कहा कि देखिए सीटें बताई थी 400 पार, मैं आप बीच में ना बोले, अमीर जी शांत कराइए, एक गलत बात है।
ये दो पार्टी डेमोक्रेसी नहीं है, यहाँ पर दो पार्टी डेमोक्रेसी नहीं है अमित जी, इनको पहले सिखा दीजिए थोड़ा सा, नहीं थोड़ा सिखा दीजिए।
फिर देखिए वही काम कर रही है, हर डिबेट में यही करती है, अभी धरने पे बैठ जाएंगी थोड़ी देर बाद।
ये ये दो पार्टी डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं है यहाँ पर, हजारों पार्टियां हैं, हजारों पार्टियां यहाँ पर।
शांत कराइए इनको अमीर जी, आप शांत करा लीजिए, धरने पे बैठ जाती है।
और आपके ज्ञान के लिए बता दें, बिहार में हम नौ सीटें जीते हैं सर। हम पिछली बार एक थे, बिहार में नौ जीते और आप ही की कटी है, आप ही की कटी।
शांत शांत कराइए, शांत शांत शांत
और शांत ही है हम, शांति है, बस थोड़ा सा आपका नॉलेज में ज्ञानवर्धन कराना चाह रही थी, थोड़ा सा आपका ज्ञानवर्धन होना भी जरूरी है ना जी।
शांत शांत। हाँ धन्यवाद। एक बात इन्होंने अमीर जी क्या उठाई, इन्होंने एक बात कही, मैं अपनी बात कर लूं, मैं अपनी बात कर लूं।
टू पार्टी सिस्टम।
एक बात इन्होंने ये उठाई कि 400 बार बोला था, तो मैं कहता हूं 2014 में कौन फर्स्ट आया? नरेंद्र मोदी जी। 2019 में कौन फर्स्ट आया? नरेंद्र मोदी जी। 2024 में कौन फर्स्ट आया? नरेंद्र मोदी जी। और हाँ, अगर सीटों की बात है, ये देखिए 2022 में अखिलेश यादव कह रहे थे 300 सीटें आएंगी, 111 सीटें आई। अब आप मुझे बताइए, फिर तो इनसे भी सवाल पूछिए कि मुंगेरी लाल क्यों बने थे?
नहीं अब आप नहीं बिल्कुल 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 देखिए वो वो जब अखिलेश यादव की वो सीटें आई तो अखिलेश यादव से पूछा गया, इस समय अखिलेश यादव स्टार हैं, मतलब अखिलेश यादव ने बीजेपी को मेजॉरिटी में आने से रोक दिया, यानी जिस साइकिल को आप टूटी हुई साइकिल कहते थे, कहते थे वो साइकिल सरपट दौड़ी Gaurav Bhatia, you have to accept it.
अच्छा, हाँ,
ये ह्यूमिलिटी रखनी चाहिए।
अच्छा, हमारी 240 सीटें हैं।
अखिलेश यादव की पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया है
एक मिनट अमीर जी, तर्क आपका, आपका तर्क टेस्ट करते हैं, आपका तर्क टेस्ट करते हैं।
जी।
भारतीय जनता पार्टी की 240 सीटें आई अपने दमखम से, और अखिलेश यादव की 37 सीटें आई। स्टार अखिलेश यादव है, नरेंद्र मोदी जी नहीं।
नहीं नहीं, नहीं मोदी मोदी है स्टार, मोदी स्टार है, लेकिन उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव ने अब कैसी बात कर रहे हैं?
अच्छा तर्क लगा मुझे, कहीं और दीजिएगा। ठीक है।
आपका एक एक कार्यकर्ता इस बात को बोलेगा अखिलेश यादव की पार्टी का प्रदर्शन अच्छा है, आप अपने वोटर को निकालने में कामयाब नहीं रहे हैं।
अरे तो ये, ये उत्तर प्रदेश के चुनाव थे या लोकसभा के चुनाव थे? अमीर जी एक और सवाल, फिर एक और सवाल है, फिर एक और सवाल है।
अखिलेश यादव ने बेहतर प्रदर्शन किया है। अजीज खान, अजीज खान, नहीं नहीं एक सेकंड रुकना
एक मिनट, एक मिनट, एक
सर
पड़ेगा।
मिनट, नहीं नहीं, ये
अजीज
सर मुझे सर
दस सेकंड दीजिए,
खान, अजीज खान है वो बोलेंगे।
मुझे मौका दें।
दस सेकंड, दस सेकंड, मैं कह रहा हूं दस।
अजीज खान, अजीज खान तीस सेकंड। देख गौरव, गौरव शांत, गौरव शांत, अजीज खान, अजीज खान बोलिए please.
Sir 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 Amish भाई, यही अहंकार तो इनको ले डूबा है।
All audio down. Aziz Khan thirty seconds.
ये सर यही अहंकार ले डूबा है। ये साहब कह रहे हैं कि हम हम फर्स्ट हैं। आज भी उत्तर प्रदेश में यहां समझिए कि अयोध्या नहीं बचा पाए। काशी में माननीय मोदी जी एक लाख पचास हजार वोट से जीते हैं, कह रहे थे दस लाख का रिकॉर्ड बनाएंगे।
एक सेकंड में आपको रोकना चाहूंगा, मेरे साथ बदायूं के।
काशी के आसपास।